StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to StudyIQ and welcome to the series of gc Leong. gc Leong का ये चौथा लेक्चर होगा जो कि चैप्टर टू पार्ट टू को डिस्कस करेगा। तो चैप्टर टू और पार्ट टू के अंदर जानने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पे आपका क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं टाइप्स ऑफ माउंटेन रेंजेस के बारे में। हम बात करेंगे कि कैसे कैसे आपके डिफरेंट टाइप ऑफ माउंटेन्स जो है वो फॉर्म हो सकती हैं और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं। जिसमें सबसे पहले आपका जो माउंटेन आता है वो आता है फोल्डेड माउंटेन। देखिए नाम से ही कुछ समझ आ रहा होगा आपका फोल्ड माउंटेन। फोल्ड का मतलब क्या होता है? देखिए I am folding my hands, मतलब मैं मेरे हैंड को फोल्ड कर रहा हूं, तो मतलब something is coming closer to each other. यही चीज आपको क्या कहलाती है, फोल्ड माउंटेन कहलाती है। तो if you will look up on the figure, अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा यहाँ पे देखो ये प्लेट है बाउंड्री और ये प्लेट बाउंड्री, ये दोनों एक दूसरे के पास आ रही हैं। जब ये एक दूसरे के पास आ रही है तो डेफिनेट सी बात है अब क्या होगा, यहाँ पे एक टाइम के बाद में दोनों ही क्या करेंगे, एक दूसरे से टकराएँगी and they will start getting fold out of air. इसी को हम क्या बोलते हैं, फोल्ड माउंटेन बोलते हैं। अब एक और चीज इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप एक वर्ड देख रहे होंगे जियोसिंक्लाइंस। ये जियोसिंक्लाइंस क्या होते हैं, ये वर्ड का क्या मतलब है, क्या सेंस है? देखिए जब भी कोई प्लेट आपकी एक दूसरे की तरफ आती है और मेनली एक प्लेट कॉन्टिनेंट हो और दूसरी प्लेट ओशियन वाला पार्ट हो, तो ओशियन सबडक्ट होता है और इस केस में ही क्या बनते हैं आपके जियोसिंक्लाइंस की फॉर्मेशन होती है। तो राइट देयर आप यहां देख रहे हैं कि बीच में ओशियन सरफेस है, एक सी सरफेस है, that's why in between we have the geosyncline part. धीरे धीरे जैसे जैसे ये कंप्रेशन चलता चला जाएगा तो यहाँ जो भी सेडिमेंट्स होंगे वो सेडिमेंट धीरे धीरे क्या हो जाएंगे, कंप्रेस होना शुरू हो जाएंगे। कंप्रेस होंगे तो they will be uplifted in the form of a mountain range की फॉर्म में अपलिफ्ट हो जाएंगे। इसी को हम क्या बोलते हैं, fold mountain. You if you will imagine, तो मैं आपको बता सकता हूं कि जो आपके हिमालयाज हैं वो लगभग एग्जैक्ट सेम ही प्रोसेस रहा है आपके हिमालयाज की फॉर्मेशन। कैसे? ऑन वन साइड हमारे पास यूरेशियन प्लेट थी, ऑन वन साइड हमारे पास इंडियन प्लेट थी, बीच में जो सी था उसको तैंतीस सी के नाम से जाना जाता था और वो तैंतीस सी जो है बीच में सबडक्ट होता चला गया है। एंड फाइनली आज के टाइम पे हम क्या देखते हैं, इंडियन प्लेट जो है यूरेशियन प्लेट के साथ में क्या हो रहा है, basically they are getting folded into each other and that's why we get to know कि आपके हिमालयाज की फॉर्मेशन जो है यहाँ पे नजर आती है। अब फोल्ड माउंटेन जो है डेफिनेटली अब क्या हुआ, आपका जो क्रस्टल पार्ट है उसके ऊपर स्ट्रेस आया ना, तो आई कैन टोटली से कि when there is a stress on the earth crust then it led to the development of fold mountain. कि अर्थ क्रस्ट पे जब स्ट्रेस होगा तभी आपके फोल्ड माउंटेन बनेंगे। अब जरा ध्यान से सुनना, मान लो ये दोनों आपके जो प्लेट्स हैं वो एक दूसरे में कन्वर्ज कर रही हैं। अब जब दोनों प्लेट एक दूसरे में कन्वर्ज कर ही रही हैं तो क्या मैं ये नहीं बोल सकता कि धीरे धीरे आपका कुछ ऐसा वेवी स्ट्रक्चर बन जाएगा?
जो ये वेवी स्ट्रक्चर बनता है इसमें आपका क्या बनेगा, जो नीचे पोर्शन जाता है उसको हम सिंक्लाइन के नाम से जानते हैं, जो अपर पोर्शन होता है उसको हम एंटीक्लाइन के नाम से जानते हैं। मतलब देयर इज अ डिफरेंस, आपके हाइट का डिफरेंस होगा, डिप्रेशन जो होगा वो सिंक्लाइन कहलाएगा और जो आपका अपलिफ्टेड पार्ट होगा वो आपका एंटीक्लाइन कहलाएगा। अब मान लो अगर एंटीक्लाइन या सिंक्लाइन बनने के बावजूद भी ये फोर्स ऑफ कंप्रेशन लगातार लगता रहा तो आपको नहीं लगता कि ये माउंटेन थोड़े टाइम के बाद में बेसिकली बेंड होना शुरू हो जाएंगे। इसको हम बोलते हैं ओवरफोल्ड वाला सिचुएशन। और अगर फिर भी हम लगातार फोर्स उसके ऊपर इंप्लीमेंट करते रहे तो लगभग ये क्या होगा, आपके हॉरिजॉन्टल प्लेन के पैरेलल आ जाएगा और इस सिचुएशन को हम बोलते हैं रिकम्बेंट फोल्ड। मतलब एक ऐसा फोल्ड, मतलब एक माउंटेन इतना फोल्ड हो चुका है कि वो क्या हो गया, हॉरिजॉन्टल सरफेस जो है उसके लगभग क्या हो गया, पैरेलल हो गया, इसलिए हमने उसको बोला रिकम्बेंट फोल्ड। और अगर फिर भी आपका कंप्रेसिव फोर्स बंद नहीं हुआ तो, अगर आपका रिकम्बेंट फोल्ड बनने के बावजूद भी कंप्रेसिव फोर्स बंद नहीं हुआ तो फिर क्या होगा, तो फिर मुझे फॉर्मेशन होगी कि भाई ये ब्रेकडाउन होगा, ठीक है, और ब्रेकडाउन होके कुछ पार्ट जो है वो कहीं जाके गिर जाएगा, इसलिए उसको बोलते हैं नैपेज, ठीक है। और एक और चीज मैं बता देता हूं कि एक होता है लोकल नैपेज, एक होता है एक्स नैपेज, मतलब किसी दूर प्लेस से आया हो। आप सोच के देखो, अगर हिमालयाज पे लगातार फोर्स लगता रहा और ये माउंटेन अगर टूट भी गया तो पॉसिबिलिटी है ना कि क्या पता माउंटेन यहां जाके गिर जाए और क्या पता माउंटेन यहीं पे गिरा रहे, तो मतलब वो पीस कहाँ गिरता है, उसी एरिया में गिरता है, तो वो लोकल, लोकल नैपेज के नाम से कहलाएगा। लेकिन ये ब्रोकन पार्ट क्या कहलाता है, नैपेज। इसलिए ये इंपॉर्टेंट टर्म है, एंटीक्लाइन, सिंक्लाइन, फिर आपका ओवरफोल्ड, पैरेलल हुआ तो रिकम्बेंट फोल्ड, एंड फाइनली आपके पास क्या बनता है, नैपेज की फॉर्मेशन होती है। अगर इसके अंदर क्या हो जाती है, ब्रेकिंग हो जाती है माउंटेन की। और ये तो आप जानते हैं यार, ब्रेकिंग तो होना ही है, अगर लगातार फोर्स ऑफ कंप्रेशन लगता रहा तो एक स्ट्रेस जो है लिमिट वो तो आ ही जाएगी, उस स्ट्रेस लिमिट के बाद में डेफिनेटली आपकी माउंटेन क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है। By this way we get to know कि आपकी फोल्ड माउंटेन फॉर्म होती है। एक और आपका माउंटेन होता है जिसको बोलते हैं ब्लॉक माउंटेन। ब्लॉक माउंटेन से पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा। आप लोगों ने काफी बार देखा होगा, गर्ल्स ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, गर्ल्स स्टूडेंट ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, जो आप रबड़ डालते हो अपने चोटी में, उसको अगर आप थोड़ा सा खींचना शुरू करोगे तो यू विल फाउंड कि किसी किसी प्लेस पे वो काफी थिन हो जाएगा और किसी किसी प्लेस पे वो काफी थिक होगा। मतलब थिन और थिक जो पार्ट है वो आपकी अलग अलग देखने को मिलेंगे। जो ये थिन और थिक पार्ट है, यही कुछ पार्ट आपके अर्थ के क्रस्ट पे भी देखने को मिलते हैं। अगर अर्थ क्रस्ट के ऊपर आपका कोई कंप्रेशनल या टेंशनल फोर्स लग रहा होगा, टेंशनल का मतलब forces enacting away from each other, compressional का मतलब forces acting towards each other, तो टेंशनल और कंप्रेशनल फोर्स की वजह से क्या देखने को मिलता है, वी गेट टू नो कि आपकी ब्लॉक माउंटेन्स जो है वो फॉर्म हो जाती है, right. We get to know कि आपका क्या होगा, ब्लॉक माउंटेन्स जो है वो फॉर्म हो जाती हैं। अब एक टेंशनल फोर्स का मैं एग्जांपल देता हूं। आपने सुना तो होगा ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली के बारे में, नहीं क्या?
डेफिनेटली आपने सुना होगा। तो आपको नहीं लगता जो ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली है वो दोनों टेंशनल फोर्स की तरह ही काम कर रहे हैं? डेफिनेटली अफ्रीका से वो एरिया क्या होता चला जाएगा। अगर मैं अफ्रीका की बात करूं तो अफ्रीका से वो एरिया धीरे धीरे क्या हो रहा है, आपका सेपरेट होता जा रहा है। ऐसा ही एक एग्जाम्पल आपको नजर आता है रेड सी का। रेड सी को इवन नासेंट सी के नाम से भी जानते हैं। नासेंट का मतलब होता है नया नया बना हुआ सी। क्यों बोल रहे हैं हम इसको नया नया बना हुआ सी? क्योंकि यहाँ पे मुझे पता लगता है इस at this particular place this sea, Red Sea is quite new in nature. यहाँ पे काफी नया है रेड सी, और ये रेड सी की फॉर्मेशन जो मुझे नासेंट की फॉर्म में नहीं नजर आती है, तो ये नासेंट सी की फॉर्मेशन नजर आता है। तो आपको नहीं लगता कि अफ्रीकन रिफ्ट वैली जो है वो भी आने वाले टाइम पे सी में कन्वर्ट हो सकती है? यस एब्सोल्युटली, व्हाई नॉट? क्योंकि यहाँ पे मुझे नजर आ रहा है जब रेड सी डेवलप हो चुका है तो why African Rift Valley will not be converted into sea. ये भी एक दिन ऐसा हो सकता है कि वो सी में कन्वर्ट हो जाए। अब देखो यहाँ पे जब ये टेंशनल फोर्स लगता है तो आपको जैसे पता लगा कि कहीं पे थिनिंग हो जाएगी और किसी प्लेस पे थिकनिंग होगी। जो आपका अपर पार्ट होता है ना, जो पार्ट हाइट पे होता है उसको हम हॉर्स के नाम से जानते हैं, और जो पार्ट नीचे होगा उसको हम ग्रेबन के नाम से जानते हैं। ये टेक्निकल वर्ड जो है वो बिल्कुल पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। तो डेफिनेटली यहाँ पे मुझे पता लगता है, अगर आप भूल जाओगे तो आप याद रखो ग्राउंड सरफेस जो है वो नीचे होता है, तो मतलब ग्रेबन नीचे होता है। एच से हाइट को स्टैंड कर सकते हो, तो हॉर्स जो है होगा वो अपर पार्ट होगा। ये यूपीएससी आपसे पूछ सकती है। तो दो ही चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं, तो होस्ट या ग्रेबन के बारे में पूछेंगे या कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में पूछ सकते हैं। डेफिनेटली ये भी बोला जा सकता है कि क्या कंप्रेशन से होता है या फिर टेंशनल से। तो आप ध्यान रखेंगे कि दोनों ही फोर्सेस से आपके ब्लॉक माउंटेन्स जो है वो क्रिएट हो जाते हैं, डेवलप हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका माउंटेन होता है वोल्केनिक माउंटेन। वैसे तो नाम से ही नजर आ रहा है वोल्केनिक माउंटेन, मतलब यहाँ पे क्या होगा, इस केस में कोई भी आपका मैग्मा चैम्बर होगा, वहां से लावा जो है वो वेंट के थ्रू बाहर आएगा और फिर क्या होगा, लगातार डिपॉजिट होता चला जाएगा। क्या आप मुझे बता सकते हैं यहाँ पे कौन सी टाइप का लावा आपके माउंटेन बनाएगा? टाइप, आई थिंक आप टाइप तो भूल चुके हैं। टाइप मैंने बताया था आपकी प्रीवियस क्लास के अंदर, जिसमें हमने दो टाइप के लावा को डिस्कस किया था, एक था आपका एसिडिक लावा और एक था आपका बसाल्टिक लावा। एसिडिक लावा वो लावा था जिसके अंदर सिलिका का जो मटेरियल होता है वो काफी हाई होता है, और बेसिक लावा या बसाल्टिक लावा वो होता है जिसके अंदर लो सिलिका देखने को मिलता है। और अगर आपका सिलिका लो रहेगा तो डेफिनेट सी बात है यहाँ पे मोबिलिटी बहुत ज्यादा होगी क्योंकि विस्कोसिटी बहुत कम होगी, तो ये लावा तो बहुत लंबे एरिया में फैल जाता है, लेकिन जो एसिडिक लावा होता है वो छोटे से एरिया के अंदर ही स्प्रेड करता है, इसलिए वो माउंटेन की फॉर्मेशन करता है। तो राइट there जब आप वोल्केनिक माउंटेन की बात करेंगे तो डेफिनेटली हमें पता लगता है कि acidic lava led to the development of what, the volcanic mountain. Can you give me some example of the volcanic mountain? Definitely Mount Fuji जो जापान के अंदर है वो माउंटेन आपका क्या है, basically it is a part of volcanic mountain. और बेसिकली एक सिस्टम जो नजर आता है, जो फोर्स नजर आता है माउंटेन के पीछे, वो होता है आपका हीट ट्रांसफर का फोर्स। क्योंकि इंटीरियर आपका टेम्परेचर हाई था, आउटर टेम्परेचर लो था, तो हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर तक जेन्युइनली हीट जो है लावा की फॉर्म में ट्रांसफर होगी। And that is the only logic which we can say कि it is accountable for the volcanic mountain to get formed. Next is residual mountain. Now what is this? What is this word residual? I think residual तो कोई ऐसा वर्ड होता है जो बचा हुआ होता है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं। देखो, मान लो अगर कोई लैंडफॉर्म डेवलप हो गया, ठीक है, तो लैंडफॉर्म डेवलप होने के बाद में क्या हम ये नहीं कह सकते कि बाहर से एक्सोजेनिक फोर्सेस लगातार लगते रहेंगे? रेनफॉल होता रहेगा, विंड इरोजन होता रहेगा, ग्लेशियर्स इरोजन होता रहेगा, मतलब लगातार इरोजन जो है आपके वो चलते चले जाएंगे। और जब लगातार इरोजन आपका चलता चला जाता है तो फिर जो माउंटेन की फॉर्मेशन होती है उसको हम रेजिडुअल माउंटेन के नाम से जानते हैं। My dear friend, सबसे ज्यादा रेजिडुअल माउंटेन जो बनती है वो एरिड रीजन के अंदर बनती है, एरिड या फिर सेमी एरिड। अब सबसे पहले तो यही समझना होगा हमें कि एरिड या सेमी एरिड रीजन होता क्या है। एरिड या सेमी एरिड रीजन एक ऐसा रीजन होता है जहां पे आपका मिनिमम रेनफॉल देखने को मिलेगा, मतलब उस केस में आपका रेनफॉल जो होगा वो बहुत कम देखने को मिलेगा, बहुत ही लो लेवल का रेनफॉल होगा। लो लेवल का रेनफॉल से क्या हो जाता है, आपका विंड जो है एक स्ट्रॉन्ग एजेंट की तरह बिहेव करता है जो कि इरोजन को प्रमोट करता है। एंड that's why उस इरोजन को जो विंड से होता है उसको बोलते हैं एओलियन इरोजन। और वो इरोजन क्या करता है, आपका रेजिडुअल माउंटेन्स की फॉर्मेशन करता है। तो जैसे कि मोनाडनोक यूएस के अंदर जो है आपका वो एक रेजिडुअल माउंटेन का एग्जांपल है। आपके जो अरावलीज अभी के टाइम पे हम देखने को मिलता है, मोनाडनोक जो बने हुए वहां पे, वो आपके रेजिडुअल माउंटेन का एग्जांपल। तो रेजिडुअल माउंटेन सिंपली मींस कैसे फॉर्म होगा, एक प्रोसेस होता है जिसको बोलते हैं डेन्यूडेशन, उससे फॉर्म होता है। अब ये डेन्यूडेशन का मतलब क्या होगा? डेन्यूडेशन एक्चुअली दो प्रोसेस को कंसिस्ट करके बनता है, एक होता है वेदरिंग और दूसरा होता है इरोजन। वेदरिंग एंड इरोजन, ठीक है, क्योंकि डेन्यूडेशन का एग्जैक्ट मीनिंग जो बोलूं अगर मैं, तो इसका मतलब होता है स्ट्रिप ऑफ, मतलब किसी भी लेयर को हटा देना, स्ट्रिप ऑफ करना, किसी भी लेयर को हटा देना। जैसे आप सुबह उठते हो, अपनी गाड़ी से कवर हटाते हो, तो ये स्ट्रिप ऑफ करना हो गया। तो ऐसा ही मतलब होता है डेन्यूडेशन का कि किसी लेयर को हटा देना। अब कोई लेयर ऐसे तो है नहीं कि बहुत बड़ी लेयर है तो अपने आप हट जाएगी, no, it will be happening only when weathering is going on. जब वेदरिंग होता है तो फिर चीजें टूट जाती हैं, टूटती हैं तो इरोजन आसानी से हो जाता है, तो आपका वेदरिंग के साथ में इरोजन देखने को मिल जाता है। इसी तरीके से आपके प्लेटूज की टाइप भी होती है। पहले तो सर यही बताओ कि प्लेटू क्या होता है। देखो, माउंटेन की जब बात कर रहे थे तो आपने देखा था कि माउंटेन का एक पीक था, एक समिट था। किसी भी लेवल पे देखेंगे तो माउंटेन का अपना एक पीक या एक समिट होता है। लेकिन जब प्लेटू की बात करता हूं तो प्लेटू भी नो डाउट की एक अपलिफ्टेड रीजन है, लेकिन इसकी जो अपर टोपोग्राफी वो काफी फ्लैट होती है।
तो बस यही डिफरेंस होता है एक प्लेटू और माउंटेन के बीच में। प्लेटू की टोपोग्राफी जो है वो आपकी फ्लैट होती है, माउंटेन की टोपोग्राफी काफी स्टीप होती है। अब आपने काफी बार सुना होगा Chotanagpur plateau region, Amarkantak plateau region, Deccan plateau region, तो कितने सारे प्लेटू रीजन के बारे में तो आप खुद जानते हो, आपने कितनी बार प्लेटू का नाम जो है वो सुना हुआ है, तो डेफिनेटली हम उन्हीं प्लेटू के बारे में बात करने वाले हैं। आपको इस चीज से एक और अंदाजा भी लग गया होगा, वो क्या कि प्लेटू जो है वो सर मैंने तो ऐसे भी सुना है कि छोटानागपुर प्लेटू के अंदर मिनरल्स मिलते हैं, तो yes definitely you are right. Plateau जो है मिनरल वाइज काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और इसके हिसाब से मिनरल्स की काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस होगी, तो मतलब प्लेटू की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी काफी ज्यादा होती है। Plateau have high economic importance, plateau की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जो है वो काफी ज्यादा होती है। तो right there we get to know कि what are the different type of plateau then. So आपने ये तो देख ही लिया प्लेटू क्या होगा, एक एलिवेटेड अपलैंड होगा जो यूजुअली क्या होता है एक, एक डिसेंट टोपोग्राफी के सराउंड में बन जाता है, and some time it is also referred as table land. क्यों? क्योंकि टेबल क्या होती है, टेबल भी तो अपलिफ्टेड होती है और ऊपर का एरिया बिल्कुल फ्लैट होता है। इन द सिमिलर वे हमारे पास प्लेटू भी देखने को मिलता है, जैसे आपका अपलिफ्टेड रीजन होगा उसके ऊपर ही क्या बन जाएगा आपका एक प्लेटू की फॉर्मेशन बड़े आराम से हो जाती है। तो सबसे पहले आपके पास एक प्लेटू आता है जिसको हम प्लेटू को क्या बोलते हैं, एक डाइसेक्टेड या माउंटेनियस प्लेटू के नाम से नाम दे सकते हैं। मतलब एक ऐसा प्लेटू जो टेक्टोनिक लेवल पे बना हो। अब टेक्टोनिक का मतलब क्या होता है? टेक्टोनिक का मतलब सिंपल था, जैसे आपकी माउंटेन बनी थी हिमालयाज, जब इंडियन प्लेट आपकी यूरेशियन प्लेट से टकराई तो उस टाइम पे जैसे आपके हिमालयाज बने थे वैसे ही आपका क्या बना है, तिब्बतन प्लेटू भी बना है। दोनों प्लेट टकराई एक दूसरे से, एक स्ट्रॉन्ग फोर्स इंप्लीमेंट हुआ और आपका तिब्बतन प्लेटू अपलिफ्ट हो गया, और ये चीज आपके टेक्टोनिक प्लेटू के अंदर कहलाती है। तो तिब्बतन प्लेटू है, बोलिवियन प्लेटू है। अब बोलिविया के तो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। जैसे हम आपके नाम पे, अपने नाम पे, अपने लीडर्स के नाम पे सुभाष चौक, गांधी चौक, ये सब चौक रखते हैं, ऐसे इन्होंने अपने बोलिविया एक लीडर के नाम पे बोलिविया का नाम ही रख दिया, कंप्लीट कंट्री। तो उसमें एक प्लेटू है, उसको बोलिवियन प्लेटू के नाम से जाना जाता है। वो प्लेटू कैसा है आपका, टेक्टोनिक इन नेचर है, मतलब दो प्लेट मूव कर रही थी, उन प्लेट के एक दूसरे से टकराने से आपका एक प्लेटू डेवलप हुआ जिसको हमने टेक्टोनिक प्लेटू का नाम दे दिया। अब देखो इन टेक्टोनिक प्लेटू को कई बार हम इंटरमाउंटेन प्लेटू के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इंटरमाउंटेन, वाई इंटरमाउंटेन? क्योंकि कई बार क्या होता है दो माउंटेन बन जाती हैं और उन माउंटेन के अंदर क्या होता है डिपोजिशन चलता चला जाएगा और फिर आपके प्लेटू की डेवलपमेंट हो सकती है, तो मतलब वो आपका इंटरमाउंटेन प्लेटू भी कहला सकता है। नेक्स्ट प्लेटू होता है वोल्केनिक प्लेटू। अब आप नाम से ही समझ गए होंगे, जैसे वोल्केनिक माउंटेन आपकी बनी थी वैसे ही कुछ उसी रेट से उसी लैंडफॉर्म की डेवलपमेंट होती है, वो प्लेटू की फॉर्मेशन करेगा। अब आप मुझे बता सकते हैं कि सर प्लेटू और माउंटेन में कैसे फर्क आएगा फिर? भाई जब लावा ही निकल रहा है तो वो तो प्लेटू भी बना सकता है और फिर वो माउंटेन भी बना सकता है, तो क्या आप ये थोड़ा सा नहीं कहना चाहेंगे शायद सर एंडेसाइटिक और बसाल्टिक का फर्क होता होगा?
क्योंकि एंडेसाइटिक है तो काफी जगह पे, एक ही जगह पे काफी ज्यादा अक्यूमुलेट हो जाएगा, लेकिन बसाल्ट ऐसा नहीं कर पाता, तो शायद वो फ्लैट हो जाता है। That is absolutely the reason. Andesitic और बसाल्टिक नहीं कि इंटरमीडिएटरी लावा होता है जो प्लेटू की फॉर्मेशन कर देता है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका वोल्केनिक प्लेटू की फॉर्मेशन हो जाती है। कोलंबिया स्नेक प्लेटू जो है वो परफेक्ट एग्जाम्पल आपके वोल्केनिक प्लेटू का। वैसे एंट्रीम आपका एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, दैट इज आयरलैंड में जो प्लेटू है वो भी आपका किसका एग्जाम्पल है, वोल्केनिक इन नेचर का है। तो राइट here मुझे पता लगता है इस केस में आपका लावा आउटबर्स्ट होगा, डिपॉजिट होगा और एक प्लेटू की फॉर्मेशन करेगा, जिसको मैं क्या बोल सकता हूँ, वोल्केनिक प्लेटू का नाम दे सकता हूँ। राइट देर एक और प्लेटू होता है जो डाइसेक्टेड प्लेटू होता है। डाइसेक्टेड प्लेटू का देखो मोर और लेस मतलब होता है ब्रेकिंग, ब्रेकिंग। डाइसेक्टेड का मोर और लेस क्या मतलब होता है, ब्रेकिंग। तो मतलब अगर आपका लैंड मास किसी तरीके से डाइसेक्ट हो जाता है, सम टाइम ये जो प्लेटू है वो कहां पे देखने को मिलेगा, लाइमस्टोन टोपोग्राफी के अंदर, ठीक है। लाइमस्टोन में क्या होता है, आपके कैल्शियम कार्बोनेट्स एंड ऑल ये सब डोमिनेटिंग होते हैं। इससे चलते क्या होगा, जब आपका वाटर फ्लो करता है तो ये क्या हो जाते हैं, डिसोसिएट हो जाते हैं। तो ये जो डिसोसिएशन देखने को मिलता है आपके प्लेटू का, यही आपका क्या कहलाता है, आपका दैट इज डाइसेक्टेड प्लेटू कहलाता है, क्योंकि ये एक एक छोटे छोटे पीसेस में, छोटे छोटे पार्ट के अंदर इसको क्या कर देता है, डाइसेक्ट करता है, कट कर देता है। That's why this is named as dissected plateau, right. And yes, economic importance तो इसकी भी काफी ज्यादा होती है। अब प्लेटू के बाद में एक और डेवलपमेंट भी होती है, प्लेन एरिया, इजंट इट? भाई we are living in the plain area. जैसे इंडिया के पास तो कितना सारा बड़ा प्लेन एरिया, नॉर्दर्न प्लेन को हम पढ़ते हैं तो वो क्या है आपका एक प्लेन एरिया ही तो है। तो नॉर्दर्न प्लेन भी अपने आप में क्या है, एक प्लेन एरिया की तरह नजर आता है। तो we have lot of plain areas. So right there plain area का मतलब क्या होगा, plain area is a most important landform surface, क्योंकि ये सबसे ज्यादा हाईएस्ट पॉपुलेशन को सस्टेन करवाते हैं। हाईएस्ट पॉपुलेशन जो इस एरिया के अंदर रहती है, that's why they are known as plain area. तो रिलेटिवली क्या होंगे, ये फ्लैट होते हैं, सरफेस काफी जेंटल होता है, लोकल रिलीफ जो है इसके अंदर मिनिमम होता है। सम टाइम इस प्लेन एरिया को हम क्या बोलते हैं, आपके पेनी प्लेन या फिर पैडी प्लेन के नाम से भी जाना जाता है। Even there are certain geographer जिन्होंने इसको एंड्रम्फ के नाम से भी जाना था, ठीक है। तो मतलब अलग-अलग नाम हम इसके लिए यूज कर सकते हैं। मुझे पता लगता है कि अराउंड 55% जो अर्थ का लैंड है वो किससे ऑक्यूपाइड है, आपके प्लेन एरिया से ऑक्यूपाइड है। तो definitely plain area are quite quite important in nature, हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे पता लगता है कि प्लेन एरिया मोस्टली कैसे डेवलप होते हैं, sometime the river brings out lot of the sediment, it deposit the sediment and it led to the development of plain area. And exactly this is the reason because of which India के जो नॉर्दर्न प्लेन है वो बने हुए हैं। जी हाँ, Indian northern plain are depositional in nature, क्योंकि हमारी जो गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर है, they bring lot of the sediments and they deposit them and then it led to the development of plain area. चलिए देखते हैं कि आपके प्लेन कितने टाइप के होते हैं। एक होता है स्ट्रक्चरल प्लेन, ठीक है, one is known as structural plain. Structural plain का मतलब क्या हुआ?
स्ट्रक्चरल प्लेन का मतलब है सिंपल स्ट्रक्चर चेंज हुआ होगा, कोई ऐसा फोर्स लगा किसी लो लाइंग एरिया पे कि वो अपलिफ्ट हो गया। तो मतलब अगर सी फ्लोर अपलिफ्ट हुआ तो डेफिनेटली क्या होगा, कॉन्टिनेंटल शेल्फ में कन्वर्ट होगा एंड then plain area की डेवलपमेंट करेगा। तो मतलब ये मेजर जो कॉन्टिनेंट्स बने हुए हैं वो आपके कैसे बने थे, अपलिफ्टमेंट से बने थे। सम टाइम ऐसा भी होता है कि स्ट्रक्चरल नेचर जो है वो सबसिडेंस से भी बनती है। जैसे कि अगर मान लो आपका प्लेटू एरिया है तो प्लेटू तो हाइट पे होता है, अगर वहां पे सबसिडेंस शुरू हो गया तो definitely you don't think so कि वो थोड़े टाइम में प्लेन एरिया के अंदर कन्वर्ट होगा। जी हाँ, तो upliftment is equally important as much as it is subsidence. और आपका जो रशियन प्लेन है that is the best example for structural plane. तो स्ट्रक्चरल प्लेन का सिंपल सा मीनिंग है या तो सबसिडेंस हो या फिर आपका क्या हो, अपलिफ्टमेंट हो, दोनों ही वैलिड रीजन है जिससे आपका क्या बन सकता है, स्ट्रक्चरल प्लेन बन सकता है। दूसरा मेरे पास जो प्लेन देखने को मिलता है वो होता है इरोजनल प्लेन। इरोजनल प्लेन का मतलब भाई कोई विंड है या मूवमेंट आपका ग्लेशियर का हो रहा है या फिर आपके रिवर का मूवमेंट हो रहा है, तो रिवर क्या करती जा रही है आपका लगातार इरोजन करती जा रही है, अगेन डेन्यूडेशन करती जा रही है। डेन्यूडेशन का मतलब अभी समझा था हमने, स्ट्रिप ऑफ, मतलब वेदरिंग हुआ और फिर इरोजन भी हुआ, ये डेन्यूडेशन होता है और इसी से आपका पेनी प्लेन की डेवलपमेंट होती है। तो जैसा मैंने पहले बताया आपको कि कई बार सेमी एरिया एरिड रीजन के अंदर आपका पेडिमेंट्स या पेडीप्लेन भी बनते हैं। तो स्पेसिफिकली पेडिमेंट और पेडीप्लेन जो टर्म यूज होती है वो होती है एरिड रीजन में, और जो पेनीप्लेन टर्म यूज होती है वो होती है मेनली फेलुवियल इरोजन में। फेलुवियल इरोजन मतलब रिवर से जो आपका इरोजन हो रहा है वो फेलुवियल इरोजन कहलाता है, वहां पे हम टर्म यूज करते हैं पेनी प्लेन। इसके अलावा एक और होता है डिपोजिशनल प्लेन। तो हमारे जो इंडियन नॉर्दर्न प्लेन है they are depositional in nature. इसके अलावा गोदावरी डेल्टा, महानदी डेल्टा, जो आपके कावेरी डेल्टा, ये जो डेल्टा देखने को मिल रही है ये भी प्लेन एरिया में ही कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ये भी क्या है, डिपोजिशनल इन नेचर। तो राइट here मुझे पता लगता है अगर कोई रिवर बहुत सारे सेडिमेंट लेके आए और क्योंकि वो रिवर अपनी ओल्ड स्टेज पे पहुंच जाएगी तो वो क्या करेगी, डिपोजिशन करेगी, और उस डिपोजिशन से क्या बनता है आपका डिपोजिशनल प्लेन बनते हैं। तो जियोमॉर्फिक प्रोसेस में एक एजेंट की तरह आपका काम करेंगे और डिपोजिशन नेचर देखने को मिलेगी। तो इंडिया के जो एलुवियल प्लेन है या sometime we call them riverine plains, वो क्या है आपके बेसिकली डिपोजिशनल इन नेचर है। तो मुझे पता लगता है इनको फ्लड प्लेन के नाम से भी जाना जा सकता है, क्योंकि जैसे कि आप जानते हो Kosi is known as shore of Bihar, लेकिन ये आपके फ्लड प्लेन को डेवलप करती है। ऐसी जो आपके गंगा है, ब्रह्मपुत्रा है, गोदावरी है, कृष्णा रिवर है, ये कोस्टल प्लेन को डेवलप करती हैं। इवन वेव्स आती हैं, वेव टकराएंगी वापस जाएंगी तो भी बहुत सारे सेडिमेंट को डिपॉजिट करती हैं, कोस्टल प्लेन की डेवलपमेंट होती है। और जैसा मैंने बताया कि लोसेस की भी फॉर्मेशन होती है और वो होती है एओलियन इरोजन से। मतलब अगर विंड कहीं पे इरोजन करती है तो यू डोंट थिंक सो कि कहीं डिपोजिशन भी करती होगी। ऐसा तो है नहीं कि विंड ने इरोजन किया और बस इरोजन को लेके घूमती रहती है, वो कहीं डिपॉजिट ही नहीं करती। It is not like that, वो डिपोजिशन करती है और उसी डिपोजिशन को हम डिपोजिशनल प्लेन के नाम से जानते हैं। तो कोई भी एजेंट हो, चाहे ग्लेशियर है, चाहे विंड है, चाहे वाटर है, चाहे आपकी रिवर है, वो सब अगर इरोजन करते हैं तो डेफिनेटली वो डिपोजिशन भी करते हैं। एंड दैट्स वाई एक फीचरलेस जो आपका लैंडफॉर्म डेवलप होता है, उस फीचरलेस लैंडफॉर्म को पेनी प्लेन, पैडी प्लेन आपका, या फिर एक सिंपल डिपोजिशनल प्लेन के नाम से जाना जाता है। So that is quite simple to understand, right? And India is blessed with these because ये इनकी फर्टिलिटी जो है that used to be amazing, खासकर फेलुवियल डिपोजिशन की। तो फेलुवियल डिपोजिशन जो होता है उनकी प्रॉपर्टी जो है, मतलब जो इनकी जो फर्टिलिटी है काफी ज्यादा होती है, तो that is a really amazing thing, right? So that is है। Okay, one more thing, important thing, क्योंकि Diwali sale is about to end अभी, क्योंकि 26 इज द लास्ट डेट जो इसके ऊपर आप क्या कर सकते हो, ये कोड को वैलिड कर सकते हो। एक, अगर आप अफोर्डेबल एजुकेशन से अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो definitely you must not delay for it. Fourteen of November से आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल स्टार्ट हो रहा है। You can use the code Kapil live and you can subscribe for the batch, you can take admission to the batch. And one more important thing is कि आप अदर ऑप्शनल में भी एडमिशन ले सकते हैं by using the code Kapil live. You will be getting maximum discount out of here for taking admission. अगर आप फाउंडेशन बैच को सर्च कर रहे हैं, डेफिनेटली इट इज here, आप कपिल लाइव का कोड फाउंडेशन बैच में भी यूज कर सकते हैं। इन शॉर्ट मैं बोलना चाहूंगा study iq की तरफ से जो आपका जो दिवाली गिफ्ट है that is there and you can subscribe this, you can take benefit of it after using the code Kapil live. Okay guys, all the very best, take care. इस सेशन की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए ये टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो kapil dot bhardwaj twenty twenty two पे आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। All the very best, take care.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।